नमस्कार बच्चों, नौभारती स्ट्री सरकल में आपका पुन्हें एक बार स्वागत हैं, अभी हम लोग संक्यकी के कुछ पाठों को लेकर चल रहे हैं, तो संक्यकी का ये एक और पाठ, परसेंटाइल, इसको समझने का प्रयास करेंगे आज़ा, परसेंटाइल और परसें और मेरी आप लोगों से बिलकुल इस बात के लिए कहना है कि इसको ध्यान से देखिए इस लेसन को, जो परसेंटाइल निकालने और परसेंटाइल रेंक निकालने के जो तरीक के खोज के यहां पर दिये जा रहे हैं, जो समझाये जा रहे हैं, ऐसा आपकी पुस्तक के देखिए हमें यदि कोई स्कोर पता लग जाए तो भी हम ठीक प्रकार से उस स्कोर को जानकर कहने सकते कि वास्तों में हम उस सब्जेक्ट के अंदर उस विसी के अंदर कितने अधिक परमीन हैं, आपके मालीजिए किसी भी सब्जेक्ट के अंदर कुछ भी अंक आ जाएं, तो अंक से आप कैसे पता करोगे कि आप उसमें कितना जानते हो, यहाँ एक एक एक्जामपल लिया है इनोंने, कि आपको साइनेश में, शर्म करने में मालने जिए आपके 35 अंक प्राप्त हुए, कुल 50 अंक थे पॉसिबल उसमें से, अब आप बोलो कि कि मैं कितना सर्मी ल लोगों के, अंक आप से कम प्राप्त हुए, और 35 परसेंट लोगों के अंक आप से अधिक प्राप्त हुए, तो आप कह सकते हैं कि आपका जो स्कोर आया था 35, यह 35 स्कोर वास्तों में 65 परसेंटाइल है, और 65 परसेंटाइल से आपको समझ में आता है, कि आप कितने सर्मी कितना शाइने से आपके अंदर कि आप कहां जाते हैं तो यह रैंक बताता है परसेंटाइल आपको इसलिए परसेंटाइल रिकालने के तीन तरीके हैं तीन डेफिनेशन दी जाती है समाने तया पहले डेफिनेशन है कि 65th percentile as an example the 65th percentile can be defined as a lowest score that is greater than 65% of the score 65% से ज्यादा अंक जिन्होंने प्राप्तिक की जिन्हों ज्यादा अंक से अधिक चो लोग है जिन्हों ज्यादा अंक है greater than 65% of the score score के 65% से ज्यादा जिन्होंने अंक प्राप्त की उनमें जिसके सबसे कम अंक है वो कहलाता है परसेंट है सेकेंड डेफिनेशन इसकी ज्यास उलट है यह कहता है कि greater score that is smaller than of equal to 65% 65% जो है उसके टोटल अंकों में से 65% लोगों ने जो अंक प्राप्त की है उनमें सबसे अधिक जो अंक है वो है आपका 65% है इन दोनों परसेंटल में थोड़ा सा अंतर है एक उसके 65% से जो small है उनकी अंदर सबसे बड़ा वाला और एक जो सबसे अधिक है 65% उनमें से सबसे छोटा वाला लेकिन हम कह सकते हैं कि यह दोनों ही जो आपके परसेंटल आएंगे कि दोनों एक जैसे नहीं आएंगे इनमें अंतर होगा इनमें अंतर होगा तो फिर तीसरी definition और आई इसके निकलके वो तीसरी definition आई कि जो अंक है वो यह दिए points के अंदर आते हैं तो हम कैसे निकालें बिल्कुर rank correct नहीं होके points में आ सकती है बिल्कुर accurately निकाला गया इसे हम इसको एक example लेके समझेंगे तो ज़दा ठीक परकार समझ पाएंगे यह वास्तों में percentile के greatest निकाला गया mathematical निकाला गया calculate करके निकाला गया point पर आए तो आजाए और पोर पोर rank नहीं आते rank पोर नहीं बनती तो भी हम उसको निकाल सकते हैं जैसे मीडिया निकालते थे उसको निकालने का प्रयास करते हैं कि फ्ष्िस लेते हैं जिस एक समय में आइगा कि एक जापर रहती हैं आठ ये CTT यह जो टेबिल दी हुई ए आठ लोग नंकी किऊन संथा लिए सबसे चोटा अंग सबसे उपर और उससे बड़ा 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 ऐसा करते हम चले गए इस परकार से हमने इन अंकों को हमने बढ़ते वे करम में एजन्डिंग ओडर में जमा लिया यह इनकी रेंक है रेंक 1 2 3 4 5 6 7 8 इस परकार से ठीक है सबसे कम वाले को यह कर दिए सब्सक्राइब को उत्थ कि अर्जाकले चंडिंग ए जो पर सेंटेली का फ़र्मूला है वह हैं तुन क्या हो जितू पर सिकली आपको 25 पर सेंटेल निकालनी है 65 इन कालनी हैं 25 65 जिसे में पिछले एग्जामपल में 65 निकाल लिए थी न तो यहां पी के स्थान पर 65 लिख देंगे n प्लस 1 n टॉटल नंबर ओफ इस्टुडेंट या जो भी है वो कितने है तो यह 8 है तो यह n के जगे पर 8 है जाएगा इसको calculate करते है 25 हम इसकी percentile निकालने जा रहे है तो 25 यहां लिख दिया 100 इंटो 8 प्लस 1 यह 9 हो गया और 25 बटे 100 है तो 1 बटे 4 तो 9 बटे 4 चार का भाग दिया तो 2.25 रेंग आई 2.25 कहा है रेंग पे 2.25 वाला आपका 25th percentile के लाएगा अब 2 के सामने तो 5 है 2.25 तो है नहीं नहीं तो 2 और 3 के बीच में कहीं होना चाहिए 5 और 7 के बीच में कहीं होना चाहिए इसको अब हम ठीक परकार से अच्छे से निकालते हैं देखिए इसमें 2.25 में एक तो यह पूर्णांक है और एक यह भिन्नांस है तो पूर्णांक और भिन्नांस दोनों को हम देखके वह निकालते हैं इसको निकालने का एक तरीका है जब इंटीजर के रूप में नहीं है तो हम कैसे निकलते हैं जो इंटीजर के रोप में नहीं आया दो आता तो हम सिधे-सिधे बोल देते कि पास था लेकिन इंटीजर नहीं है तो इसमें जो पूनांस है आई-ार उसे बोलेंगे आई-ार वो तो दो है जो भिनांस है फ्रेक्षन वाला पॉर्शन पार्ट है वो है इंटीजर वाला पार्ट इंटीजर वाली रैंक और जो फ्रेक्षन वाली रैंक है इफ तो यूड़े देंगे Cincinnati is is तो थोड़ा सामय अनकों से लिखते वे आपको सामने कर चलता हूं नठी वह है आपके दो इसमें आपको एक जोरना है आर में एक जोरना फिक होजाएगा दो मैहें जोडा तो आपका हो गया त21 और 23 पर तो था उदर 5 Mayor 3 पर था उदर 7 5 और 7 अंक थे 5 और 7 अंकों को में ध्यान से रखना है फिर हमिस उतरिक के अंदर लगा देना है अब इसके आब वाद में क्या करना है हमें हमें जो यह जो आपकी FR थी 0.25 इस FR को लिखना है 0.25 इससे आपको गुणा करना है यह जो आपके 7 और 5 आया है ना 7 और 5 7 प्लस 7 में से 5 अटाएंगे 7 मैनस 5 और इसमें जोड़ देंगे यह वाले 5 जो 5 आये थे आपके आई आर से सीदे सीदे इस प्रकार से इनको सॉल्ब करेंगे तो आएगा आपका 5.5 इधर का जो आउंका है वो इस पांच में जोड़ देंगे तो जो 5.5 है आपका यह आपकी आई यह परसेंटाई यह कहल आईगे आपकी 25th परसेंटाई ठीक है 25th परसेंट 5.5 रेंक 2.25 परसेंटाई रेंक बलते 2.25 अब हम इसको थो